So everyone, this is upstate अबिएकिंड वाचिंग देशी समीत यूट्यूटि चैनल भाई अज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हम अपने वीडियो जो भी हम Record करते हैं उसे the noise कैसे कर सकते हैं वो भी अपने मुबाइल से क्योंकि बाई अपने मुवाइल से हम वीडियो बनाते हैं और उसमें बहुत सारा नोईज आ जाता है अकल पकल का जैसे के मैं बना रहे हूँ तो यहाँ पर रोड के सारे वेहकल्स के साउंड आ जा रहे हैं अचली दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं और उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बारा हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल बटन को ज़रू दबाए उससे क्या होगा कि जब भी कोई वीडियो अपलोड करूंगा मैं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास जाएगा तो भाई उस कार वाले हॉर्न को याद रखना तो अब आजाते हैं अपने प्ले स्टोर पे और वहाँ पे सर्च करते हैं नॉइस रिडियूस है यही एक ऐसा आप है जो आपके आडियो और वीडियो दोनों के नॉइस को कंट्रोल कर अइस सबसे हो कर सकते हो और फुली हंड़ेट परसंट कर सकता है तो पहले दो अब इसन्स्टाल कर लो और इसे फिर उपन करना शचलो है इसे उपन करते हैं करते हैं और देख एकoryडल है इसका सिंपल सा इंटर्फेश जहां पर आपको प्ले आपको प्ले नॉइज ही वीडियो को सेलेक्ट किया है मैंने और मैं कोई एक वीडियो ले लेता हूं और उसे आपको बिल्कुल अच्छे तरीके से दिखाता हूं जो अभी वीडियो को क्लीन कर रहा है और सारे नॉजेस को हटा दे रहा है तो इसे हटाने के बाद मैं आपको इस दोनों वीडियो को प इसके लिए मेरे पास एक ऐसा software है जो सारे वीडियोज आपके और मेरे भी उसे denoise कर सकता है अब सुनो noiseless तो ऐसे मैं आप या मैं क्या कर सकता हूँ तो इसके लिए मेरे पास एक ऐसा software है तो सारे वीडियोज आपके और मेरे भी उसे denoise कर सकता है तो इसलिए मैंने आपको बोला था कि आप उस कार वाले हॉन को याद रखना जो कि यहाँ पर पूरी गायब हो चुकी है और यहाँ पर आप इसे save कर सकते हो वीडियो के format पे भी और audio के format पे भी यहाँ पर MP4 आप जरूर से जरूर सेलेक्ट करना MP4 पर यह better perform करेगा ठीक है अब यह कुछ time लेगा जो के बहुत ज्यादा कम लगता है तो आप बारी आ जाती है इसके goons key जो कि यह है कि इसमें आपको balance की तरह कुछ minutes मिलते हैं और उतने ही minutes आप videos पे use कर सकोगे और उतने ही minutes के video आप बना पाओगे पर आपको क्या करना है कि जब भी यह minutes complete हो जाए तो आप इस app के data को clear कर देना जो आपको normal settings में मिल जाएगा तो ऐसे करके आप इसे free में हमेशा के लिए use कर सकते हो तो भाई आपको यह video कैसा लगा आप मुझे comment में जरूर बताना और अगर आपको मेरा यह video अच्छा लगता है और यह थोड़ा सा भी helpful है आपके लिए तो आपके लिए क्यान को सब्सक्राइब कर देना तो भाई मिलते हैं अपने next वीडियो में तब तक के लिए टाटा बाई बाई